मेरे प्यारे देश वातिया आज मर्शी अर्विंदों की जन्ब जैन्ती भी है मैं उस महापुरुष के चरणों में नमन करता हूँ लेकिन हमें उस महापुरुष को याद करना होगा जिनोंने कहा था स्वदेशी से स्वराज स्वराज से स्वराज यह उनका मंत्र है हम सब को सोचना होगा कि हम कब तक दुनिया के और लोगों पर निर्भर रहेंगे क्या हमारे देश के अन्न की आवश्यक्ता हो हम आउट्सोर्स कर सकते हैं क्या जब देश ने तै कर लिया कि हमारा पेट हम खुद भरेंगे देश ने करके दिखाया कर नहीं दिखाया एक बार संकल्प लेते हैं तो होता है जो और इसलिए आत्मंदिर भर भारत ये हर नागरी का हर सरकार का समाज के हरिकाई का ये दाईत्व बन जाता है ये आत्मंदिर भर भारत ये सरकारी एजंडा सरकारी कारकम नहीं है ये समाज का जन अंदोलन है जिसे हमें आगे भड़ाना है मेरे साथ्यों आज जब ये बात हमने सुनी आज आधी के पचत्तर साल के बाद जिस आवाज को सुनने के लिए हमारे कान तरस रहे थे पचत्तर साल के बाद वो आवाज सुनाई दी है 75 साल के बाद लाण किले पर से तिरंगे को सलामी देने का काम पहली बार मेड इन इंडिया तोप ने किया है कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको ये बात एक आवाज उसे नई प्रेड़ा ताकत नहीं दे और इसलिए मेरे पेरे भाई वहनों मैं आज मेरे देश के सेना के जवानों का रदेश से अभिनंदर कर रहा चाहता हूँ मेरी आत्मनिर भर की बात को संगेटिन स्वरूत में साहस के स्वरूत में मेरी सेना के जवानों ने सेना नायकों ने जिस जिम्मेवारी के साथ कंडे पे उठाया है मैं उनको जितनी सैलिट करू उतनी कम है दोश्टा उनको आज में सलाम करता है क्योंकि सेना का जवान मोत को मुठी में लेकर के चलता है मोत और जिन्द्गी के बीच में कोई फासला ही नहीं होता है और तब बीचे में वो डट करके खड़ा होता है और वो मेरा सेना का जमान ताय करे कि हम तीन सो ऐसी चीज़ों अब लिस्ट करते हैं जो हम विदेश से नहीं लाएंगे हमारे देश की ये संकल्प छोता नहीं कि मुझे इस संकल्प में भारत के आत्मन निर्फर भारत के उज़िवल भविश के वो बीज मैं देख रहा हूँ जो इस सपने को वटबुख्ष में परिविर्थित करने वाले हैं सल्यूट, सल्यूट मेरे सेनार के दिकारियों को सल्यूट मैं आज मेरे छोटे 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 बालकों को पांच साल, साथ साल की आयू के बालक उनको भी साल्यूट करना चाहिए उनको भी सलाम करना चाहिए जब देश के सामने चेतना जगी मैंने ने सेंकड़ों परिवारों से सुना है पांच पांच साथ साल के बच्चे गर में कह रहे हैं कि अब हम विदोसी खिलोने से नहीं खिलते हैं पांच साल का बच्चा घर में विदेशी खिलोने से नहीं खेलेंगे ये जब संकल पकरता है न तब आत्मंदिर पर भारत उसकी रगों में दोड़ता है आद देखिए पी एलाइ स्कीम एक लाग करोड रुप्या दुनिया के लोग हिंदुस्तान में अपना नसीब अजवाने आ रहे हैं तो जिले करके आ रहे हैं रोजगार के नए अफसर बना रहे हैं हारत मैन varias अप् temperature हब बनता जा रहा हूं कि आत्म निर्भर भारत की वुनियाद बना रहा है आज electronic goods manufacturing हो, mobile phone का manufacturing हो, आज देश बहुत तेजी से प्रगदी कर रहा है, जब हमारा ब्रम्मोस दुनिया में जाता है, कौन हिंदुस्तानी होगा, जिसका मन आस्मान को नच्छुता होगा, आज हमारी metro coaches, हमारी बंदे भारा train, विश्व के लिए आकर्शन बन रहा है, मेरे प्यारे देश वाच्छु, हमें आत्म निर्फर बनना है, हमारे energy sector में, हम कब तक energy के sector में किसी और पर dependent रहेंगे, और हमें solar का खेत्र हो, बीन अनर्टिका छेत्र हो, रिडियो बेर के और भी जो रास्ते हो, मिशन हाइड्रोजन हो, बायो फुएल की कोशिश हो, इलेक्रिक वेहिकल पर जाने की बात हो, हमें आत्मंदिर्फर बन करके, इनी व्यवस्ताओं को आगे बढ़ाना होगा, मेरे प्यारे भारे देश वास्यों, आज प्राक्रतिक खेती भी आत्मंदिर्फर का एक मार्ग है, फर्टिलाइजर से जितनी ज्यादा मुक्ति, आज देश में नैनो फर्टिलाइजर के कार प्राक्रतिक खेती, केमिकल फ्री खेती, आत्मंदिर्फर को ताकत दे सकती है, आज देश में, रोजगार के खेतर में, ग्रीन जॉप के नएने, खेतर बहुत तेजी से खुल रहे हैं, भारत ने नीतियों के द्वारा, स्पेस को खोल दिया है, ड्रॉन की बहुत बुनिया हमें सबसे प्रकतिशिल पॉलिस से लेकर के आये हैं, हमने देश के नवज़मानों के लिए नए द्वार खोल दिये हैं, मुझे प्यारे भाईयों बहनों, मैं प्राइविट सेक्टर को भी आवाहन करता हूँ, आईए, हमें वीश्व में छा जाना है, आत्मंदिर भर भार भारत का ये भी सपना है कि दुनिया को भी जो आवशकता Partners को पूरा करने में भारत न जाएगा, हमारे लगूत द्योग हो, हो पुटी द्योग हो, जीरोडिफ्ट, जीरोडिफ्क्ट, हमें करके हमें दुनिया में जाना होगा, हमें स्वधैसी पर घर्व करना होगा.